नमस्कार, मैं डॉक्टर संजीवनी शीतल टोंगसे संजीवन गर्भ संस्कार के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। गर्भावस्था आपके जीवन का एक सुनहरा अवसर होता है। प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती के शरीर और मन में उथल-पुथल हो जाती है। गर्भावस्था में आपके शरीर में बदलाव आते हैं। गर्भवती को एक स्वस्थ गर्भावस्था के लिए अपना आहार संतुलित लेना बहुत महत्वपूर्ण होता है। खाने में कुछ ऐसी चीज़ें यदि आप खा लेती है जिसे खाने से आपके बच्चे को नुकसान हो सकता है, इसीलिए बहुत सावधानी से ध्यान रखकर गर्भावस्था में खाने में कुछ चीज़ें आपको अवॉइड करनी है। तो चलिए आज हम इस वीडियो में इसी बात को देखेंगे, वह कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिन्हें आपको गर्भावस्था में नहीं सेवन करना है। पहला है टीन फूड और पैकेट फूड आपको अवॉइड करने हैं। गर्भावस्था में आपको टीन फूड या पैकेट फूड टोटली अवॉइड करने हैं। डिब्बा बंद खाद्य पदार्थों में कई सारे केमिकल्स, प्रिजर्वेटिव्स यूज़ किए होते हैं। टीन फूड में कुछ ऐसे रसायन होते हैं जो बेबी के डेवलपमेंट पर प्रभाव डालते हैं। डिब्बे के खाद्य पदार्थों की आयु लंबी होने के कारण इसमें हानिकारक जीवाणु भी हो सकते हैं। इसीलिए आपको हमेशा ताज़ा और ज़्यादा से ज़्यादा पोषक आहार लेना है, जैसे ताज़े फल, ताज़ी सब्जियां, ताज़े फ्रूट्स आपको शामिल करने हैं आपके खाने में। दूसरा है फैटी फूड्स। फैटी फूड्स या अत्यधिक वसायुक्त खाद्य पदार्थों का सेवन आपको नहीं करना है। प्रेगनेंसी में गर्भवती का वजन बढ़ने लगता है और यदि आप अत्यधिक वसायुक्त यानी फैटी फूड्स खाती है तो आपको ओबेसिटी या मोटापा, जिससे दिल की बीमारी होने का खतरा बढ़ जाता है। इसीलिए आपको ध्यान रखना है, उचित मात्रा में ही वसायुक्त फूड का सेवन करें। तीसरा है कच्चा या आधा पका हुआ या फिर दूषित सी फूड, जैसे मछली आपको अवॉइड करनी है। शार्क, टाइल फिश, मैकरेल जैसी कुछ मछलियाँ जिसमें मर्क्यूरी की मात्रा अधिक होती है तो आपको गर्भावस्था में नहीं खानी है। गर्भावस्था में इसे खाने से बच्चे के विकास और ब्रेन के लिए यह घातक साबित हो सकते हैं, इसीलिए आपको इन मछलियों को नहीं खाना है। वैसे मछली में ओमेगा थ्री फैटी एसिड भरपूर मात्रा में होता है, इसीलिए आपको थोड़ा सतर्क रहकर गर्भावस्था में कुछ ऐसे फिश जो कि मीठे जल में मिलती है, जैसे सामन, झींगा, ट्राउट, आप इन्हें शामिल कर सकती है।
चौथा है हाफ फ्राइड या कच्चे अंडे का सेवन आपको नहीं करना है। गर्भावस्था के दौरान आपको अच्छे से उबले हुए अंडे का ही सेवन करना है या फुल फ्राइड ऑमलेट भी आप खा सकती है, क्योंकि साल्मोनेला लाइक बैक्टीरिया जो होते हैं वो हाफ फ्राइड या कच्चे अंडे में पाए जा सकते हैं, जिससे आपको दस्त या उल्टी की संभावना भी बढ़ जाती है। पांचवा है बिना धोए सब्जियां तथा फल का सेवन आपको नहीं करना है। गर्भावस्था में आपको सब्जियां और फल अच्छे से धोकर साफ कर कर ही खाने हैं। स्पेशली हरी पत्तीदार सब्जियां अच्छे से साफ कर ले और फिर उन्हें ज़्यादा देर तक ना उबाले या ज़्यादा देर तक ना पकाए। आपको फलों में पपीता, अनार इन्हें नहीं खाना है। स्पेशली कच्चा पपीता आपको अवॉइड करना है। पपीते में मौजूद कुछ एंजाइम्स आपके यूट्रस की मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट भी कर सकते हैं, जिससे एबॉर्शन का खतरा बढ़ता है, इसीलिए आपको अवॉइड करना है कच्चा पपीता। सिक्स्थ है, वैसे तो स्प्राउट्स प्रोटीन से भरपूर होते हैं, जिन्हें आपको गर्भावस्था में अधिक खाना है, लेकिन ध्यान रहे जब आप स्प्राउट्स का इस्तेमाल खाने में करती है तो इन्हें अच्छे से धो ले, साफ कर ले और फिर छौंक लगाकर ही इसे आपको खाना है। सातवां है अनपॉश्चराइज मिल्क तथा चीज़ आपको खाने में नहीं लेना है। पॉश्चराइज मिल्क का ही सेवन आपको करना है। Unpasteurise milk and unpasteurise cheese आपको अवॉइड करना है। दूध को अच्छे से उबाल कर ही आपको दूध का सेवन करना है। आठवां है, यदि आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आपको मांसाहार करते समय ध्यान रखना है उसे अच्छे से पका कर ही इस्तेमाल करें। आधा पका हुआ मांस आपको नहीं खाना है। नौवां है, एक्सेसिव सॉल्ट खाने में आपको अवॉइड करना है। आपको गर्भावस्था में लिमिटेड मात्रा में ही सॉल्ट का उपयोग करना है। यदि आप ज़्यादा मात्रा में सॉल्ट खा लेती है तो आपके शरीर पर सूजन आ सकती है, इसीलिए एक्सेस सॉल्ट आपको अवॉइड करना है। टेंथ है, स्ट्रीट फूड आपको अवॉइड करने हैं। प्रेगनेंसी में आपका मनपसंद स्ट्रीट फूड आपको नहीं खाना है। यह आपके और आपके शिशु के स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकता है। ग्यारहवा है, अधिक मीठे पदार्थों का सेवन आपको नहीं करना है। आइसक्रीम, चॉकलेट तथा अन्य मीठे पदार्थ जिनमें चीनी का अधिक मात्रा में इस्तेमाल होता है, ऐसे मीठे चीज़ों को आपको अवॉइड करना है। जितना हो सके उतना चीनी और चीनी से बने पदार्थों का सेवन कम करना है। बारहवां है, बेकरी प्रोडक्ट्स आपको नहीं खाने हैं। बेक किए हुए खाद्य पदार्थों में बनाते समय प्रक्रिया में फूड कंटामिनेटेड या दूषित हो सकता है और मैदे से बने पदार्थ पचने में भी मुश्किल होते हैं, इसीलिए ब्रेड, बिस्किट्स आपको अवॉइड करने हैं या कम मात्रा में खाने हैं।
तेरहवा है, गर्भावस्था में आपको एलोवेरा जूस या कोई भी प्रकार का एलोवेरा का सेवन नहीं करना है। हालांकि बालों के लिए और स्किन के लिए एलोवेरा अच्छा होता है, लेकिन गर्भावस्था में इसके सेवन से ब्लीडिंग का खतरा भी हो सकता है। इसीलिए एलोवेरा जूस या कोई भी फॉर्म में एलोवेरा आपको नहीं खाना है। फोर्टीन्थ है, कैफीन तथा नशीले पदार्थों का सेवन भी आपको नहीं करना है। आपको गर्भावस्था में हो सके तो चाय, कॉफ़ी अवॉइड करनी है। कॉफ़ी में मौजूद कैफीन शिशु के लिए हानिकारक हो सकता है। इसके ऊपर मैंने अलग से वीडियो बनाया हुआ है, वह भी आप देख सकती है। और लास्ट है, गर्भावस्था में मसालेदार पदार्थ आपको नहीं खाने हैं। गर्भावस्था में आपको स्पाइसी फूड अवॉइड करने हैं। यदि आप स्पाइसी फूड खाती है तो उससे आपको एसिडिटी, सीने में जलन, गैस ऐसी समस्याएं भी हो सकती है। तो इन सभी बातों का ख्याल रखते हुए अभी मैंने जो जो बातें आपको बताई है उन सभी चीज़ों को गर्भावस्था में अवॉइड करें, ताकि आपको और आपके शिशु को कोई भी नुकसान ना पहुंचे और आप आपकी प्रेगनेंसी सुरक्षित तरीके से व्यतीत कर सके और आप mentally and physically healthy baby का निर्माण कर सके। और यदि आप चाहती है आपका baby mentally and physically healthy हो तो इसके लिए खाने पीने के साथ आपको उसे विचारों से भी पोषित करना है। इसीलिए आप कर सकती है संजीवन गर्भ संस्कार का ऑनलाइन वर्कशॉप, जिसमें आपको सिखाया जाता है आपका baby mentally and physically healthy, fit and fine कैसे डेवलप किया जाए। इसके लिए आपको घर बैठे ही डाउनलोड करना है संजीवन गर्भ संस्कार ऐप और घर बैठे ही आप कर सकती है संजीवन गर्भ संस्कार का ऑनलाइन वर्कशॉप। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी है, वहाँ पे जाके डाउनलोड कीजिए संजीवन गर्भ संस्कार ऐप और बनिए extraordinary mom of extraordinary baby. तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, एंजॉय कीजिए प्रेगनेंसी का हर क्षण संजीवन गर्भ संस्कार के साथ। धन्यवाद।